Hey guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाले हूँ nankhatai की recipe. वैसे इसे तवे पर ही बनाएंगे एकदम बेकरी जैसा, जो कि बनाने में बहुत ही आसान है। तो जिसके घर बेकरी नहीं है बिल्कुल nankhatai खा सकता है, वो भी लोहे के तवे पर बनाकर जिस पे हम रोटी बनाते हैं, और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा, ये तो हम पक्का दावे के साथ कहते हैं। तो बस क्या करना है, एक बाउल लेना है और इसमें तीन चम्मच देसी घी यूज करना है। यहाँ पर हमने तीन चम्मच देसी घी ले रखे हैं और यहाँ पर हमने इसके लिए हमने एक कप चीनी लिए हैं और मिक्सी के जार में पीस लिए थे, तो इसमें डाल दिए हैं। अब इसे देखिए क्या करना है, अच्छे से फेंटना है, एकदम क्रीमी की तरह हमें क्रीम बना लेना है फेंट कर। तो देख सकते हैं एकदम क्रीमी हो गया है और ये एकदम तैयार है, सेम इसी स्टेज पर चाहिए। तो देख सकते हैं इसमें हम एक कप besan भी ऐड कर दिए हैं और आधा कप suji ऐड कर रहे हैं। तो बस इसे अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेना है। तो इसे हमें हल्का सा मिक्स होने के बाद इसमें आधा कप इसमें हम maida का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आधा कप maida भी डाल दिए हैं। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है और एकदम इसे अच्छा सा डो तैयार कर लेना है हमें। तो बस देख सकते हैं डो भी लगभग एकदम तैयार हो गया है बढ़िया से। तो यहाँ पर अब हमें क्या करना है, छोटी-छोटी इस तरीके से लोइयाँ लेना है और बराबर की लोइयाँ लें और सेम पेड़े के तरह इस तरीके से देख सकते हैं बनाना है। बीच में थोड़ा सा इस तरीके से गहरा कर देना। तो बस इसमें हमें क्या करना है, थोड़ा सा काजू और थोड़ा सा पिस्ता जो भी आपके पास है उसे डाल सकते हैं इस तरीके से, थोड़ा देखने में भी सुंदर लगता है। तो बस इसी तरीके से सारे नान खटाइयाँ बनाकर तैयार करना है। तो देख सकते हैं सेम इसी प्रोसेस से सारे नान खटाइयाँ बनकर तैयार हो गया है। तो बस अब इसे बेक करने के प्रोसेस में चलते हैं। जो घर में हमेशा हम तवे पर रोटी बनाते हैं वही तवा लेना है और हल्का गर्म होने के बाद एक एक करके इस तरीके से नान खटाइयाँ लगा देने हैं इस पर। अब हमें सेम इसी प्रोसेस से सारे नान खटाइयाँ इसी तरीके से देखिए रख देंगे और ये बहुत ही अच्छे से देख सकते हैं रख के तैयार हो गया है। थोड़ी सी दूरी पर रखें जिससे कि फूलेगा। इसके बाद इसे हमें क्या करना है, ढककर इस तरीके से गैस का फ्लेम एकदम मीडियम करके इसी तरीके से छोड़ देते हैं। गैस का फ्लेम एकदम मीडियम करें और बारह मिनट में बहुत ही अच्छे से तैयार होगा। तो देख सकते हैं फूलना स्टार्ट हो गया है। उसके बाद हम इसमें ढककर दोबारा से इस तरीके से रख सकते हैं और नीचे देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं पकड़ रहा है। तो बस गैस का फ्लेम मीडियम किए रहना और देख सकते हैं टोटल ये बारह मिनट हो गया है और ये बारह मिनट में एकदम से nankhatai हो गया है रेडी। तो अब हमें क्या करना है ना, सबसे पहले इसे हमें छूना नहीं है क्योंकि ये बहुत ही अभी लूज होता है और जैसे ही पाँच मिनट ठंडा होने के बाद इसे छुएंगे एकदम crispy और ये बहुत ही ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट रहेगा। तो एकदम nankhatai बनकर तैयार होगा। बस पाँच मिनट और वेट कीजिए। पाँच मिनट हो गए हैं और ये पाँच मिनट में बहुत ही अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ, पीछे से भी देख सकते हैं बिल्कुल भी जले हुए नहीं हैं। सेम इसी तरीके से देख सकते हैं तैयार हो गया है दोनों तरफ से। और ये nankhatai बनाने में बहुत ही सिंपल है। तो मैं इसे आप सबको तोड़कर दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा ये अंदर से भी सॉफ्ट है।